StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके पसंदीदा प्लेटफॉर्म StudyIQ IAS पे। हम करेंगे आज pib का वीकली एनालिसिस नवंबर महीने का लास्ट वीक का। तीन वीक ऑलरेडी हो चुके हैं, ये फोर्थ वीक है। 22 नवंबर से लेकर 30 नवंबर की डेट के जितने भी pib में जो आपके एग्जाम से रिलेटेड आर्टिकल आए हैं उन सभी को हम क्या करेंगे, इसके अंदर में कवर करेंगे। ठीक है, तो pib है क्या? Press Information Bureau, बहुत इंपॉर्टेंट भारत सरकार का, इससे क्वेश्चन कई बार आते हैं, तो वो भी आपके लिए वीकली एनालिसिस में हम क्या करते हैं, कवर करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं तो आपको इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी? प्रशांत तिवारी नाम का टेलीग्राम चैनल है। क्या है? टेलीग्राम चैनल है, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ मेरे दोस्तों मिल जाएगी। तो आज ही इस चैनल को क्या करिए, ज्वाइन कर लीजिए। आप फर्दर इंफॉर्मेशन, कोई क्वेश्चन, इन सब चीज़ों के लिए आप तिवारी प्रशांत 26 ये क्या है आपका इंस्टाग्राम हैंडल है, इसको ज्वाइन करिए। ट्विटर पर आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। और सेशन को शुरू करने से पहले एक बहुत बड़ी एक इंफॉर्मेशन आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं। अगर आप सभी 2023 का एग्जाम देना चाहते हैं और उसके प्रति थोड़ा सा और ज़्यादा सीरियस हैं, तो मेरा सजेशन है कि आप इस कोर्स के अंदर में Enrol करिए, क्योंकि इस कोर्स के अंदर में आपको 90 दिन के अंदर में Prelims रेडी किया जाएगा। क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि आपका जो Prelims के अंदर में जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं, मेजर सब्जेक्ट हैं, उनकी बहुत थोरो रिवीजन कराई जाएगी, बहुत होलिस्टिक रिवीजन होगी। हर लेक्चर के बाद में डिसिप्लिन बेस्ड टेस्ट होंगे, टेस्ट के मॉड्यूल डिसाइड किए गए हैं, सी सैट की वर्कशॉप होगी, बुकलेट होगी, सब कुछ है। तो अगर आप Prelims के अंदर में थोड़ा सा भी सीरियस हैं तो 2023 के लिए ये मस्ट कोर्स है, मस्ट मस्ट मस्ट, इसको आपको परचेज करना ही करना है। बेहतरीन है, आपके Prelims में एक्स्ट्रा एज आपको देने वाला है। लेकिन इसको ज्वाइन करने के लिए आपको कोड क्या यूज करना है, PRT live code use करना है। इसके अलावा आपको और कोई कोड यूज नहीं करना है दोस्तों। ठीक है, चलो पहला, सबसे पहला आर्टिकल देखते हैं, climate change performance index CCPI 2023। तो दोस्त, क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स ये, ये चेक करता है कि विश्व के अंदर में जो देश हैं, कौन से 59 कंट्रीज प्लस में यूरोपियन यूनियन, वो क्लाइमेट चेंज के मामले में कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। क्या वो क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए जो उन्होंने पॉलिसीज बनाई हैं उनको वो इंप्लीमेंट कर पा रहे हैं। वर्ल्ड के अंदर में जो टारगेट दिए गए हैं ग्रीन हाउस गैसेस को एमिशन को कम करने के लिए, क्या उनको सही से अचीव कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, तो ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो याद रखिएगा कौन निकालता है, इंडिया की जो पोजीशन है एट है, क्या है, एट्थ रैंक है, एट्थ पोजीशन है। नई जो 2023 की क्लाइमेट चेंज क्या नाम है आपकी जो परफॉर्मेंस इंडेक्स जो आया है, रिपोर्ट आई है, तो याद रखिए कौन रिलीज करता है इसको, जर्मन वॉच रिलीज करता है, New Climate Institute and Climate Action Network International, ये तीन मिलके इसको क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। और CCPI climate change performance index ये एनुअली 2005 से ही पब्लिश किया जा रहा है। उनसठ कंट्रीज एंड यूरोपियन यूनियन सबको ट्रैक किया जाता है। उसके अंदर भारत की क्या है, एट्थ रैंक है, एट्थ पोजीशन है। ये चार कैटेगरीज के अंदर में क्या करते हैं, एसेस करते हैं। फॉर एग्जांपल किसी देश के अंदर में ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन कम हुआ है या नहीं हुआ, रिन्यूएबल एनर्जी का यूज होना शुरू हुआ है या नहीं हुआ और कितना होना शुरू हुआ है, जो एनर्जी प्रोड्यूस हो रही है उसका यूज कैसे हो रहा है, एंड साथ में लास्ट में क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड क्या पॉलिसी है, किसी देश के अंदर में क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड क्या पॉलिसीज हैं, तो ये सारी चीज़ें की जाएंगी। और भारत को जो ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम करने के लिए अच्छी रेटिंग दी गई है कि हाँ भारत के यहाँ पर जो पॉलिसीज चल रही हैं वो ग्रीन हाउस गैसेस को एमिशन को कम करना चाह रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं। और ये भी कहा गया इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग कि 2030 का जो एमिशन का टारगेट है इंडिया का, उसको ये मीट कर जाएंगे। आपको जानकर हैरानी होगी कि जी ट्वेंटी, क्योंकि न्यूज़ के अंदर बना हुआ है, भारत का प्रेसिडेंसी आई है, तो ये भी पता होना चाहिए कि टॉप टेन में यानी कि सी सी पी आई के अंदर में अगर टॉप टेन को देखा जाए तो इन जी ट्वेंटी कंट्रीज में से सिर्फ एकमात्र भारत है। कौन है? एकमात्र भारत है जो इतना अच्छा परफॉर्म कर रहा है, टॉप टेन में आया है। तो प्लीज याद रखिएगा, India is the only G twenty country in the top ten rank. None of the countries manage to secure first, second and third place. ठीक है, प्लीज याद रखिएगा, डेनमार्क, स्वीडन, चिले, मोरक्को, ये क्या है जो छोटी छोटी कंट्रीज है वो क्या है, भारत से ऊपर है। इससे पता चलता है कि बेस्ट परफॉर्मिंग लार्ज इकोनॉमीज में से क्या है, भारत है। कि इकोनॉमी इतनी बड़ी है लेकिन हम क्या कर रहे हैं, इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं हमारे क्लाइमेट के लिए भी, एनवायरनमेंट के लिए भी। नेक्स्ट आर्टिकल है गरुड़ शक्ति। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि एक्सरसाइज गरुड़ शक्ति किन के बीच में होती है, तो भारत और किसके बीच में होगी दोस्तों गरुड़ शक्ति? भारत और इंडोनेशिया। प्लीज याद रखिएगा किसके बीच में, इंडियन आर्मी की स्पेशल फोर्स किसके साथ में गरुड़ शक्ति कर रही है, कहां पर, इंडोनेशिया के अंदर। ठीक है, प्लीज याद रखिएगा इंडोनेशिया के साथ में होती है। प्लीज इस चीज को नोट कर लीजिएगा। 2012 से ही एक्सरसाइज हो रही है और ऐसी एक्सरसाइज दोस्तों क्या करती हैं, इंटरऑपरेबिलिटी इंक्रीज करती है, दो कंट्रीज के बीच में कोऑपरेशन को इंक्रीज करती हैं। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि Garuda Shakti exercise between India and Indonesia, बस इतना याद आपको रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है साइट्स कॉप 19, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। साइट्स क्या है? एक ऐसा कन्वेंशन है जो ट्रेड को कंट्रोल करता है, रेगुलेट करता है। किसके ट्रेड को? इंडेंजर्ड स्पीशीज के। और इंडेंजर्ड स्पीशीज तो दोस्त पेड़ पौधे भी हो सकते हैं, जीव जंतु भी हो सकते हैं, यानी कि फ्लोरा फोना दोनों को क्या करता है, ये रेगुलेट करता है। देखिए तस्वीर से आपको पता चल जाएगा। यहां पर यह मत सोचिएगा कि सिर्फ और सिर्फ जीव जंतु नहीं, किसके, फ्लोरा एंड फोना दोनों को। तो साइट्स के बारे में पढ़ेंगे। और भारत ने दरअसल एक प्रपोजल दिया इस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी के अंदर में कि जो फ्रेश वाटर टर्टल है, क्या नाम है उसका, बटागुर कछुगा, उसको क्या किया जाए, हमें साइट्स के साइट्स के अपेंडिक्स वन के अंदर में लेकर आना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन की जरूरत है। तो पहली बात तो आपको याद रखना है, आपसे कहेंगे फ्रेश वाटर टर्टल है या सॉल्ट वाटर टर्टल है, तो आप कह देंगे बटांगुर कछुगा क्या है, सॉल्ट वाटर, फ्रेश वाटर क्या है, टर्टल है, ठीक है। और भारत ने कहा कि क्यों ना हम ये काम करें कि बटांगुर कछुगा को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन हम क्या करें, प्रोवाइड करें, ठीक है, क्लियर है। तो ये इंपॉर्टेंट है। साइट्स के अंदर में भारत के बारे में काफ़ी अच्छी अच्छी बातें कही गई कि भारत के अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स लिए गए। जैसे पहला एक बात की गई कि आ, क्या नाम है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के बारे में बात की गई, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, नियर थ्रेटेंड, उनको क्या है साइट्स के अंदर में तो प्रोटेक्शन मिलता है, आईयूसीएन रैंकिंग तो है ही, साथ में भारत के वर्ल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत में हम क्या करें, उनको एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं जिनको नोट कर लीजिएगा, बस इतना ही है, इससे ज़्यादा और कुछ आपको पढ़ने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। और ये एक और चीज़ याद रखिएगा, साइट की कॉप 19 के अंदर में भारत ने लीट्स सॉफ्ट शेल टर्टल इसको भी अपेंडिक्स टू से अपेंडिक्स वन के अंदर में लाने की बात करी, ठीक है, प्रपोजल दिया गया, उसको अडॉप्ट भी कर लिया गया। तो प्लीज़ याद रखिएगा, जो लिस्ट वन होती है यानी कि अपेंडिक्स जो वन होता है, वहां पर क्या होता है, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाता है। तो एक आप बटांगुर कछुगा को याद रखेंगे और एक लीट्स सॉफ्ट शेल टर्टल, उसको भी क्या किया भारत ने प्रपोज किया। अब आपसे क्वेश्चन बोलेंगे बटांगुर कछुगा, Leach soft shell recently seen in news, तो आपको पता होना चाहिए क्या है, ठीक है। तो लीच सॉफ्ट शेल टर्टल क्या है, ये large fresh water soft shell turtle है which is endemic to peninsular India और रिवर एंड रिजर्वायर में रहता है। देखिए जो कछुए होते हैं टर्टल होते हैं उनके लिए समस्या क्या है, उनको इलीगल तरीके से ट्रेड किया जाता है उनके मीट के लिए, उनके ये शेल्स के लिए, क्योंकि ये कई जगह पर ये कहा जाता है, नोशन है कि ये सेल जो हैं कई जगह दवाइयों में इस्तेमाल होते हैं। कहाँ पर? दवाइयों में। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ इसको याद रखिएगा। साइट्स के बारे में पढ़ लेते हैं। साइट्स की फुल फॉर्म क्या है? Convention on international trade in endangered species. और इंडेंजर्ड स्पीशीज आपके फौना एंड फ्लोरा दोनों हैं, प्लीज़ याद रखिएगा। कब आया? 1975 के अंदर में पहली बार आए। और एक ग्लोबल लेवल पर पॉलिसी है जहां पर हम क्या करें, एक्सटिंक्शन होने से बचा रहे हैं वाइल्ड लाइफ ट्रेड के कारण में। किसी चीज़ को आप लगातार ट्रेड कर रहे हो, इलीगल ट्रैफिकिंग कर रहे हो, तो एक समय तो आएगा ना वो खत्म हो जाएंगे। तो उसको एक्सटिंक्ट होने से क्या करना है, बचाना है। ठीक है, क्लियर है? प्लीज़ याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है लचित दिवस। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, मैंने बहुत एक्सटेंसिवली इसको कवर किया है। दरअसल आप सभी को पता होगा 400वीं बर्थ एनिवर्सरी मनाई जा रही है लचित बोरफुकन जी की। तो लचित बोरफुकन कहाँ? आसाम से बिलोंग करते हैं। एक बैटल ऑफ सराई घाट हुई 1671 में। कब? 1671 में। उस समय पर आसाम, जिसको हम अहोम साम्राज्य के नाम से उस समय जानते थे, अहोम साम्राज्य के ऊपर में किसने उस समय पर जो औरंगजेब थे यानी कि मुगल, ये चाहते थे कि अहोम साम्राज्य भी उनके अंडर में आए, तो मुगल ने क्या किया, अटैक किया। और जब अटैक किया तो बैटल ऑफ सराई घाट, यानी कि इसको ये कहा जाता है रिवर पे लड़ी गई, ब्रह्मपुत्र नदी पर लड़ी गई ये वॉर थी। उसके अंदर में लचित बोरफुकन जी ने, जो उस समय अहोम साम्राज्य के क्या थे, जनरल थे, मिलिट्री जनरल थे, उन्होंने बहुत एग्रेसिवली और बहुत अच्छे तरीके से क्या किया, लड़ाई लड़ी। और उनको मुगल को जो बहुत बड़ी सेना में थे, उनके पास जो जहाज थे, नाव थे, वो बहुत बड़े बड़े थे, बहुत बड़े बड़े वेपन्स थे, उसके बाद भी उन्होंने क्या किया, उनको हरा दिया। तो याद रखिएगा, लचित बोरफुकन जी क्या थे, जनरल थे किसके, रॉयल आर्मी के, अहोम साम्राज्य के अंदर में। उन्होंने 1671 में बैटल ऑफ सराई घाट के अंदर में मुगल को हरा दिया। तो आपसे क्वेश्चन पूछ लेंगे, battle of Saraighat between Mughal and Ahom, Mughal and Maratha, Mughal and Rajput, ऐसे करके कह लेंगे। तो आपको पता होना चाहिए किसके, middle and Mughal and Ahom kingdom के बीच में ये हुई थी। ठीक है, तो लचित बोरफुकन जी के बारे में सारी चीज़ें पढ़ी जा रही हैं, इस समय बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहा है कि लचित बोरफुकन जी ने जो मुगल आर्मी थी उनका जो आ, क्या था ऑब्जेक्टिव था कि वो क्या करें, पूरे विश्व के अंदर में अपने को स्थापित करें, इधर दूसरी तरफ में जाने की कोशिश करें, ईस्ट को अपने अंदर में कॉन्कर करने की कोशिश करें, उसको उन्होंने रोका। ठीक है, इनके पास में रिसोर्सेज, आर्मी, ये सब चीज़ें कम थी, फिर भी इतनी बड़ी सेना को इन्होंने रोक दिया। तो इसलिए प्लीज़ याद रखिएगा। एक चीज़ और याद रखिएगा, उनकी बहादुरी को देखते हुए 1999 से ही लचित बोरफुकन गोल्ड मेडल दिया जाता है बेस्ट कैडेट को, जो नेशनल डिफेंस एकेडमी के अंदर में मिलता है। क्लियर है? किसी को भी कोई डाउट इससे रिलेटेड? चलें नेक्स्ट देखते हैं, एक्सरसाइज नसीम अल बहर।
सी ब्रीज, ठीक है। तो याद रखिएगा नसीम अल बहर किसके साथ हो रहा है दोस्तों? हमारी इंडियन नेवी है। और कहाँ की नेवी है? ओमान की रॉयल नेवी है। प्लीज याद रखिएगा नेवल एक्सरसाइज किसके बीच में? इंडिया एंड ओमान के बीच में। किसके बीच में? ओमान के बीच में। ये कंट्रीज के नाम जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में ये सब चीजें आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। क्लियर है? क्लियर है। नेक्स्ट है आपका कॉन्स्टिट्यूशन डे। तो आप सभी जानते हैं मेरे दोस्त कि 26 नवंबर को हम संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में मनाते हैं। तो हमने 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में क्यों चुना? क्योंकि जो हमारा संविधान बना और वो बनकर तैयार हुआ और उसके बाद में हमने इसको अडॉप्ट किया कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 1949 को, 26 नवंबर 1949 को हमने हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको अडॉप्ट किया। इसलिए हम 26 नवंबर को क्या मनाते हैं? कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाते हैं। एंड 26 जनवरी 1950 को हमने क्या किया था? इसको इनैक्ट किया था, यानी कि लागू किया था। इसलिए हम इसको किस रूप में मनाते हैं? किस रूप में मनाते हैं? रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। तो प्लीज याद रखिएगा ये सारी चीजें। तो हम क्या है, 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे, जिसको हम संविधान दिवस के रूप में मानते हैं, मनाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। <coughs> इस दिन जो हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उन्होंने क्या किया था, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट किया था। कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और इनेक्ट यानी कि काम पर लग गया था, फोर्स में आ गया था कब से? 26 जनवरी 1950 से। कुछ चीजें हैं, प्लीज नोट करते रहिएगा। तो 2015 के बाद से ही क्या 2015 में अनाउंस किया गया कि हम क्या करेंगे, 26 नवंबर को कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में मनाएंगे। तब से इसको मनाया जा रहा है। ये इसलिए मनाया जा रहा है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन की जो वैल्यूज़ हैं उसके बारे में लोगों को पता चले। तो क्या है, कौन सी मिनिस्ट्रीज को इम्प्लीमेंट करती है, कौन से मिनिस्ट्रीज को आगे बढ़ाती है, प्लीज याद रखिएगा ministry of social justice and empowerment, ठीक है, इसकी नोडल मिनिस्ट्री है। ये प्लीज याद रखिएगा, ये वाला मिनिस्ट्री वाला क्वेश्चन आ सकता है घुमा फिरा कर आपके एग्जाम में। नेक्स्ट है नेशनल मिल्क डे। तो डॉक्टर कुरियन जी, आप देखिए छब्बीस जनवरी, छब्बीस नवंबर हमने क्या किया, नेशनल, हमने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूशन डे बनाया। तो 26 नवंबर को हम नेशनल मिल्क डे भी मनाते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा हर साल 26 नवंबर को हम नेशनल मिल्क डे मनाते हैं, ठीक है। और 26 नवंबर को हमने क्यों चुना, क्योंकि इस दिन क्या हुआ था, जिनको हम फादर ऑफ वाइट रिवोल्यूशन मानते हैं, मिल्क मैन ऑफ इंडिया मानते हैं, कौन? डॉक्टर वर्गीज कुरियन, उनके सम्मान में मनाया जाता है, ठीक है। तो प्लीज़ याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसको क्या है, नेशनल मिल्क डे ये जो 2014 से ऑब्जर्व किया जा रहा है, किसके द्वारा?
इंडियन डेयरी एसोसिएशन के द्वारा, ठीक है। अगर आप देखें इस समय पर तो ये आप रिकॉर्ड कह सकते हैं कि इंडिया टॉप पर है वर्ल्ड के अंदर में मिल्क प्रोडक्शन के अंदर में। मिल्क प्रोडक्शन में भारत क्या है, विश्व के अंदर में नंबर वन पर है, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे 2021 और 22 का ये कहता है, प्लीज इसको नोट कर लीजिएगा। अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे 2021-22 India is ranked first in global milk production, ठीक है। वर्ल्ड के अंदर में अगर देखा जाए तो 23 परसेंट, अगर मान के चलिए 100 लीटर हो रहा है तो उसमें से 23 लीटर सिर्फ और सिर्फ भारत के अंदर में क्या हो रहा है, मिल्क का प्रोडक्शन हो रहा है। और देखिए मिल्क का प्रोडक्शन हो रहा है तो ये डायरेक्टली किसको इंपैक्ट कर रहा है, फार्मर्स को इंपैक्ट कर रहा है, फार्मर्स की इनकम को भी क्या कर रहा है, असर डाल रहा है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, प्लीज याद रखिएगा, क्योंकि डेयरी सेक्टर है single largest agriculture commodity sector है जो क्या कर रहा है, कंट्रीब्यूट करता है फाइव परसेंट हमारी नेशनल इनकम के अंदर में, ठीक है। डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दे रहा है, सारी चीजें प्रोवाइड कर रहा है। नेक्स्ट है नेक्स्ट है आपका इक्षक, ठीक है, जो सर्वे करने के लिए शिप होती हैं, जो वेसल होते हैं, उसके अंदर में ये चार में से तीसरा है, चार अपने को बनाने हैं, ठीक है, ये थर्ड है, ठीक है, ठीक है। तो याद रखिएगा the third of four survey vessels large S V L जिसको बोला जाता है, सर्वे करने के लिए प्रोजेक्ट इक्षक ये क्या हो चुका है, लॉन्च कर दिया गया इंडियन नेवी के द्वारा। और इक्षक का मीनिंग क्या होता है, गाइड, ठीक है। और ये क्या करेगा, एक तरीके से सर्वे शिप है, क्या है, सर्वे शिप है, जो मरीन के जो क्या नाम है पैसेंजर्स हैं, जो मरीन के अंदर में जो नए नए प्रोजेक्ट्स होते हैं, वहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा एज ए गाइड, क्या, इक्षक, ठीक है, जो क्या है आपका सर्वे वेसल है, ठीक है, क्लियर है। फर्स्ट क्लास शिप क्या था, इसका नाम क्या था, संध्यक, वो कब लॉन्च किया गया था, 2021 में लॉन्च किया गया था, ठीक है, क्लियर है, प्लीज याद रखिएगा। सर्वे ये क्या है, ये व्हीकल है, वेसल है, प्लीज इन चीज़ को याद रखिए। इसकी अगर लेंथ को देखा जाए तो 110 मीटर है, विड्थ इसकी 16 मीटर है। वैसे ये आएगा नहीं, लेकिन ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए किसने बनाया, इंडिजिनसली डेवलप किया गया है, steel authority of India limited, ठीक है, ठीक है, चलें। और बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये जियो फिजिकल डाटा प्रोवाइड कराएगा डिफेंस एंड सिविल एप्लीकेशन के लिए। ओशनोग्राफिक डाटा ये क्या करेगा, इकट्ठा करेगा, जिसको हम सिविल के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, डिफेंस के अंदर में भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, सारे के सारे डाटा ये प्रोवाइड करेगा, ठीक है, ठीक है। हाइड्रोग्राफिक डाटा सर्वे करेगा, पोर्ट का सर्वे करेगा, नेविगेशनल चैनल्स कहाँ से कैसे जाया जा सकता है, वो सारी चीज़ें यहाँ से पता चलेंगी। Full scale coastal and deep water hydrographic survey, ये सारी चीज़ें क्या करेगा, ये वेसल आपका करेगा। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्या है आपका, ऑस्ट्रिया या फिर ऑस्ट्रा हिंद 2022, क्या है, ऑस्ट्रा हिंद 2022, ठीक है। तो इसको भी प्लीज़ कर लीजिएगा कि ये नाम से पता चल रहा है किसके बीच में है, इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में, ठीक है, किसके बीच हो रहा है, इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में हो रहा है। तो ऑस्ट्रा हिंद ये एक्सरसाइज है जो इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में होती है, ठीक है, एनुअली, ठीक है, क्लियर है। Indian army and Australian army, ठीक है, इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, बस इतने से ज़्यादा और कुछ करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है आपका हरिमाऊ शक्ति। अब देखिए आपने गरुड़ शक्ति कर लिया, ऑस्ट्रा हिंद कर लिया, पिच ब्लैक कर लिया, वोस्तोक कर लिया, तो ये भी प्लीज आपको पता होना चाहिए ये क्या है, हरिमाऊ शक्ति। ये किसके साथ होगा, तो ये कंफ्यूज कर सकता है किसके साथ होता है, मलेशिया के साथ है। किसके साथ में, इंडिया की मलेशिया के साथ में होती है मिलिट्री एक्सरसाइज है। ठीक है, ये एक्सरसाइज करवा रहा हूं क्योंकि pib में इनका जिक्र है और हिंदू न्यूज़पेपर में भी इसका जिक्र था। किसमें, हिंदू न्यूज़पेपर में भी जिक्र था। एक आर्टिकल के अंदर में चार पांच एक्सरसाइज एक जगह पे लिखी हुई थी, इसलिए इंपॉर्टेंट जाता है। एक है प्रोजेक्ट रीहैब, ये बड़ा मजेदार है। ठीक है, इसको नैनीताल में लॉन्च किया गया। तो प्रोजेक्ट रीहैब है क्या, इसको ये चीज समझिए। आप सभी जानते हैं कि एलिफेंट कई बार एक जगह से दूसरी जगह क्या करते हैं, ट्रैवल करते हैं। मान के चलिए ये कोई प्रोटेक्टेड एरिया है, दूसरे प्रोटेक्टेड एरिया में जाना है, तो ये जो ये क्या है, ट्रांजिशन वाला जो ये एरिया है जहां से वो पैसेज से जाते हैं, यहां पर अगर हम क्या करें, मधुमक्खी के फेंस लगा दें, यानी कि मधुमक्खी का छत्ता लगा दें, मधुमक्खी का पालन कर लें, जिसके कारण में ये इंश्योर हो कि एलिफेंट अपना रास्ता ना भूलें और अपने डेस्टिनेशन जगह पर जा सके, जिसके कारण में क्या हो, ह्यूमन एंड एनिमल का कॉन्फ्लिक्ट क्या हो, कम हो, या फिर आप ये कह लें ह्यूमन एंड एलिफेंट का क्या हो, कॉन्फ्लिक्ट क्या हो, कम हो। उसके लिए लॉन्च किया गया रीहैब। किसके द्वारा, KVIC के द्वारा किया गया। खादी आप सभी जानते हैं, ये मार्च 2021 में लॉन्च किया गया था। किस लिए, कि एलिफेंट को अपना रास्ता ना भटके और वो ह्यूमन सेटलमेंट में ना जाए, एग्रीकल्चर लैंड में ना जाए, जिसके कारण में ह्यूमन एंड एलिफेंट का कॉन्फ्लिक्ट हो और अल्टीमेटली ह्यूमन एंड एलिफेंट दोनों को कहीं नुकसान ना हो। तो याद रखिएगा रिहैब। अगला जो है समन्वय। समन्वय यानी कि आपस में समन्वय यानी कि कोऑर्डिनेशन को बिठाना। तो ये क्या है, ये एक्सरसाइज है जिसको हम joint humanitarian assistance disaster relief exercise बोलते हैं। समन्वय जिसको शॉर्ट फॉर्म में जिसको हम बोलते हैं, क्या है, ये इंडियन एयरफोर्स के द्वारा कराया जा रहा है। ये एक यूनिक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है जहां पर आप सारे के सारे साउथ ईस्ट एशियन नेशंस आते हैं, मेंबर कंट्री के, एक्सपीरियंस अपना शेयर करते हैं कि कैसे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाए, डिजास्टर रिलीफ में कैसे काम किया जाए। ठीक है, in India various national and regional stakeholder, ये भी इसके अंदर में क्या करते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। ठीक है, जैसे आर्म फोर्सेज, नेशनल डिजास्टर क्या नाम है, response force, national disaster management authority, सब के सब इसके अंदर में क्या होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं। तो समन्वय याद रखिएगा बस। नेक्स्ट आर्टिकल है मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। कितनी महिलाओं का एक लाख में से कितनी महिलाएं जो प्रेगनेंसी के दौरान और प्रेगनेंसी के बाद में कुछ दिन के बीच में उनका स्वर्गवास हो जाता है, इसको बोलते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। यानी कि एक लाख महिलाओं पर, एक लाख प्रेगनेंसी डिलीवरी के ऊपर में, एक लाख महिलाओं के ऊपर में कितने डेथ हो जाती हैं, कितनी महिलाओं की, उसको बोलते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। और गवर्नमेंट इस पर बहुत ज़्यादा क्या कर रही है, काम कर रही है। आप देखिए 2014-16 में 130 था, यानी कि एक लाख में 130 महिलाओं की क्या हो जाती थी, डेथ हो जाती थी। फिर वो 122 हुआ, 113 हुआ, 103 हुआ और अभी 2018-20 का डाटा ये कहता है 97 हो चुका है। यानी कि अब इस पे क्या कर रहे हैं, प्रोग्रेस कर रहे हैं। तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट को आप कैसे डिफाइन करेंगे, the number of maternal death during a given time period per lakh live birth. जो एक लाख लाइव बर्थ में कितनी महिलाओं का, कितनी माता का क्या होता है, स्वर्गवास हो जाता है, उसको हम कहते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। प्लीज याद रखिएगा, एक लाख वाला ये नंबर याद रखना, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम कई बार हज़ार दस हज़ार इसमें कंफ्यूज रहते हैं, एक लाख है। तो डब्ल्यू एच ओ की ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन क्या है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेट की बात करते हैं। मैटरनल डेथ वो डेथ है, डेथ ऑफ वुमेन जब वो प्रेग्नेंट है और within forty days of termination of pregnancy, ठीक है, irrespective of duration of site of pregnancy for any cause, यानी कि जैसे भी उनकी डेथ हो उसको हम इसके अंदर में काउंट करेंगे। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि धीरे धीरे भारत क्या कर रहा है, अच्छी प्रोग्रेस कर रहा है। मैटरनल मोर्टेलिटी रेट क्या है, धीरे धीरे कम हो रहा है। इसके पीछे रीज़न क्या है? रीज़न आप ये कह सकते हैं कि अभी हम बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं कि जो डिलीवरी है वो क्या हो, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी हो, हॉस्पिटल में, यहाँ पर जो केयर सेंटर्स हैं वहाँ पर डिलीवरी हो, और उसके साथ साथ में और भी कई सारे अवेयरनेस कैंपेन, दवाई सुविधाएं, ये सब पहुँचाना, ये सब चीज़ें भी हम क्या कर रहे हैं, लगातार कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। तो आपको एक और चीज़ पता होना चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, है ना, उसके अंदर में 3.1 एक टारगेट है जो ये कहता है कि ग्लोबल लेवल पर क्या है, हर नेशन का मैटरनल मोर्टेलिटी रेट क्या होना है, 70 होना चाहिए एक लाख पे, यानी कि 70। अभी हम क्या है, ज़्यादा हैं, नो डाउट 97 है, अभी भी 27 ज़्यादा है, लेकिन धीरे धीरे क्या हो रहा है, वो कम हो रहा है, ठीक है। और आने वाले समय में हम क्या करेंगे, जैसे आप देखिए स्टेट के अंदर में देखें तो केरल टॉप पर है, 19 मोर्टेलिटी रेट है, महाराष्ट्र में 33 है, तेलंगाना में 43 है, ठीक है, ऐसे आप देख सकते हैं। लेकिन हम धीरे धीरे उसकी तरफ में जा रहे हैं जहां पर हम ग्लोबल लेवल पर जो टारगेट यूनाइटेड नेशन की तरफ से दिया गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर में 70 पर लाख लाइव बर्थ, उसको हम अचीव कर लेंगे, ठीक है, क्लियर है।
तो ये pib का जो वीकली सेशन था जिसके अंदर में हमने डिस्कस किया नवंबर का लास्ट वीक, आई होप आपने सेशन को एंजॉय किया होगा, और अगर एंजॉय किया है तो प्लीज़ सेशन को लाइक करिए, कमेंट करिए, ज़रूर कमेंट करिए। और दोस्तों ये सक्सेस इन Prelims ये एक ऐसा कोर्स है जो आपके लिए डिज़ाइन किया गया है, बेहतरीन तरीके से डिज़ाइन किया गया है। मेरा पर्सनल सजेशन है आप इसको ज्वाइन करिए। और आपको इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, प्रशांत तिवारी पीडीएफ नाम के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। आप इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगाकर पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और मैं बहुत जल्द इनका ईयरली कंपाइलेशन भी लेकर आऊँगा, चाहे योजना मैगजीन हो, चाहे कुरुक्षेत्र मैगजीन हो, चाहे आपका pib पूरे साल का हो, सबका कंपाइलेशन लेकर आऊँगा। तो आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।